Hello everyone, welcome to my channel. Friends, आज हम बनाएँगे कच्चे आम की ये खट्टी मीठी गोलियाँ, जिन्हें कच्चे आम के गटागट भी बोलते हैं। ये खाने में बहुत चटपटी और TASTY होती हैं और इन्हें बनाना बहुत ही आसान होता है और बच्चे तो इन्हें बहुत ही पसंद करते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं इन्हें बनाना। इसके लिए मैंने ये छोटे छोटे कच्चे आम लिए हैं, ये आठ हैं। अब हम इन्हें अच्छे से धोकर छील कर काट लेते हैं। तो इस तरह से हम इन्हें काट लेंगे और ये जो इसकी बीच में सॉफ्ट सी गुठली होती है इसे हम फेंक देंगे। तो इस तरह से हम इन्हें काट लेते हैं। इन्हें हम रफली चॉप कर लेंगे क्योंकि अब हमें इन्हें ग्राइंड करना है मिक्सर जार में। इनका एक पेस्ट बनाना है स्मूथ सा। तो इस तरह से आप काट लें। तो ये देखिए, इस तरह से मैं ये सारे कच्चे आम काट लूँगी। तो ये देखिए, मैंने सारे कच्चे आमों को इस तरह से रफली चॉप कर लिया। अब हम मिक्सर जार में डालकर इसका ग्राइंड करके स्मूथ पेस्ट बनाएँगे। इस तरह से छोटा जार लिया मैंने। तो ये देखिए, मैंने सबको ग्राइंड करके अच्छे से स्मूथ पेस्ट बना लिया। अब हम इस बोल में इसे ट्रांसफ़र कर लेते हैं। तो ये एक कप हमने कच्चे आम का पेस्ट ले लिया है। ये 250 ग्राम्स के इक्वल है। तो इसे अब हम साइड में रख देते हैं और गैस पर हम एक रखेंगे पैन। पैन को होने देते हैं गरम। अब हम इसमें डालेंगे एक छोटा चम्मच देसी घी। घी को भी हम गरम होने देंगे। ये देखिए, घी थोड़ा सा गरम हो गया है। अब हम इसमें डाल देंगे दो पिंच हींग। हींग डालेंगे हम इसमें दो पिंच। अब हम इसमें डाल देंगे ये जो हमने कच्चे आम का पेस्ट बना के रखा है, ये अब हम इसमें सारा डाल देंगे पैन में और इसे अब हम पकाएँगे। तो इस तरह से लगातार हिलाते हुए इसे पकाएँगे हम। और फ्लेम अभी हमने मीडियम पे रखी हुई है। अब जितना हमने ये पेस्ट लिया था कच्चे आम का, उतना ही अब हम इसमें गुड़ डाल देंगे। तो ये मैंने क्रश करके एक कप गुड़ रखा है, ये 250 ग्राम्स के इक्वल है। पेस्ट भी अब हम, हमने जो लिया था वो 250 ग्राम्स के इक्वल था कच्चे आम का। तो जितना आप कच्चे आम का पेस्ट लें उतना ही आप इसमें गुड़ डाल दें। तो इसे देखिए, गुड़ अच्छे से मेल्ट हो चुका है। इसे लगातार चलाते रहें। इसे हमने तब तक पकाना है जब तक ये थिक ना हो जाए और कंबाइन ना होने लगे। इस तरह से चलाते रहें। फ्लेम मैंने अभी मीडियम पे रखी है।
अब हम इसमें थोड़े से मसाले डालेंगे। तो ये आधा छोटा चम्मच सौंफ है और ये आधा छोटा चम्मच पुदीना पाउडर है और ये आधा छोटा चम्मच काली मिर्च का पाउडर है और ये आधा छोटा चम्मच भुना हुआ जीरा है। तो ये मसाले हमने पीस कर डाले हैं इसमें, सौंफ को भी हमने पीस कर डाला है इसमें। और अब हम डालेंगे इसमें आधा छोटा चम्मच गरम मसाला, आधा छोटा चम्मच सफ़ेद नमक और आधा छोटा चम्मच काला नमक, जिसे पिंक सॉल्ट भी कहते हैं, रॉक सॉल्ट। इसे भी हम इसमें डाल देंगे और इन्हें अच्छे से मिक्स कर लेंगे। इनसे इन गोलियों में बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है, चटपटा सा। नमक आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग कम ज़्यादा भी कर सकते हैं। अब हम इसमें डालेंगे एक बड़ा चम्मच आमचूर पाउडर। ये होममेड आमचूर पाउडर है, इसलिए थोड़ा सा डार्क कलर में है, इसे भी हम अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। अब हमने इसे तब तक पकाना है जब तक ये थोड़ा थिक ना हो जाए मिक्सचर और कंबाइन ना होने लगे तो इसे लगातार इस तरह से चलाते रहें। ये देखिए, ये थोड़ी देर में इस तरह से थिक हो जाएगा। तो अब हमें इसे पकाते हुए छः सात मिनट हो चुके हैं और ये काफ़ी थिक हो चुका है। ये देखिए, कंबाइन होने लगा ये। इस तरह से हो जाएगा। अब हम इसमें आधा छोटा चम्मच अजवाइन का पाउडर डाल देंगे, जिसे मैं डालना भूल गई थी। ये भी हमारे डाइजेशन में बहुत हेल्प करता है तो इसे अच्छे से मिक्स कर लेते हैं और इसे हम ठंडा होने देते हैं। ये देखिए, अच्छे से कंबाइन हो गया ये। तो इस स्टेज पे अब हम गैस की फ्लेम ऑफ करके इसे ठंडा करने के लिए एक प्लेट में निकाल लेते हैं। इस तरह से सारा हम निकाल लेंगे इसमें प्लेट में। आप इसे चीनी डालकर भी बना सकते हैं, पर गुड़ हमारे लिए बहुत ही हेल्दी होता है और जो हमने इसमें स्पाइसेस ऐड किए हैं वो भी हमारे लिए बहुत ही हेल्दी होती है। तो इसे हम ठंडा कर लेते हैं। ये देखिए, अब ये काफ़ी ठंडा हो चुका है। मैंने इसे पंद्रह मिनट के लिए छोड़ दिया था। अब हम इसमें ये पिसी हुई चीनी ली है मैंने, शुगर पाउडर। तो अब हम, अगर आपके पास चीनी का पाउडर नहीं है तो आप मिक्सी में हाफ कप लेकर पीस लें। अब हम इस तरह से छोटी छोटी गोलियाँ बनाएँगे इसकी और इसे चीनी के पाउडर में इस तरह से रोल कर देंगे और फिर एक बार इस तरह से रोल करेंगे। तो ये देखिए, कच्चे आम के गटागट तैयार हैं। इस तरह से हम सारे रोल करके रख लेंगे। अगर आपके हाथ में थोड़ा सा चिपक रहा है, स्टिकी लग रहा है, तो आप इसमें ये शुगर पाउडर लगा लें इस तरह से।
ये चीनी का पाउडर मैंने मिक्सी में पीस कर बनाया है तो आप भी बना सकते हैं। इस तरह से मैं सारे कच्चे आम के गटागट तैयार कर लूँगी। ये खट्टी मीठी गोलियाँ खाने में बहुत ही TASTY होती हैं, ये देखिए। और ये हमारे डाइजेशन में भी बहुत हेल्प करती हैं, क्योंकि हमने इसमें सौंफ का पाउडर डाला है, हींग डाला है, अजवाइन डाली है, काली मिर्च डाली है। तो ये देखिए, इस तरह से ये मैंने सारी कच्चे आम की खट्टी मीठी गोलियाँ तैयार कर ली हैं, गटागट। ये खाने में बहुत ही चटपटी होती हैं, आप इन्हें ज़रूर घर पे बनाएं, बच्चे तो आपके बहुत ही पसंद करेंगे इसे। और ये एक साल तक भी ख़राब नहीं होती हैं, बस इसमें मॉइस्चर नहीं लगना चाहिए। तो इस तरह से आप इसे अच्छे से चीनी के पाउडर में लपेट कर स्टोर करके रख सकते हैं एक साल के लिए। तो ये देखिए, कच्चे आम के गटागट तैयार हैं। आप भी इसे ज़रूर घर पे ट्राई करें। अगर आपको हमारी रेसिपी पसंद आई हो तो अपने फ्रेंड्स में भी शेयर करें। Thanks for watching.